अब रोज 20 करोड लोग भूके सोते हैं वहाँ औरतों को देवी मानते दे जहाँ अब रोज 105 बलातकार होते हैं वहाँ कर्म को पूजा जाता था जहाँ कर्म को पूजा जाता था जहाँ आज 2 करोड वेरुस्गार रहते हैं वहाँ शांती की नदियां बहती थी जहाँ जूट बोलना पाप होता था जहाँ आज उतनी आसानी से सच दिखता है वहाँ इमानदारी को धर्म मानते थे जहाँ इमानदारी को धर्म मानते थे जहाँ आज ब्रश्टा चारियों का शासन रहता है वहाँ एकता का फूल खिलता था जहाँ एकता का फूल खिलता था जहाँ जाती वाद पर आज गर चलते हैं वहाँ नारी शक्ती को पूजा जाता था जहाँ नारी शक्ती को पूजा जाता था जहाँ हर साथ दस करोड बच्चियों को पैदा होते ही मान दिया जाता है वहाँ जहां बच्चों को बगवान का रूम थे मानते कि आप जानते हैं वहाँ आट करोड बच्चे स्कूल तक नहीं चाते मुझे बहुत प्यार है मेरे भारत से लेकिन यह वह भारत नहीं है जिसके लिए राजगुरु में अपनी जान गवाई ये वो भारत नहीं है जिसके लिए राणी लक्ष्मी बाई ने लड़ते लड़ते गोलिया खाई लाइन है ध्यान से सुनिएगा 71 साल हो गए आजादी मिले लेकिन आज भी हम बंदी है 71 साल हो गए आजादी मिले लेकिन आज भी हम बंदी है आज पिर इतियास ने अपने आपको दोना है आज पिर फिरूटता हुए सूरज फिर से उखाना है, अपनी मात्रोगूमी का पशियों पेरांना है जिसमें ना जाती वाद होगा ना अतल वाद होगा हर कोई अपनी हग की रोटी खाएगा हर कोई अपने दिल में इमानदारी का दीप जलाएगा और तो फिर देवियों की तरफ पुजा जाएगा अरे हम सब साथ मिलकर लेहनत करें तो हमारा संगर्श जरूर रम लाएगा यह थोगी केरी लाइन है आज अचानक आसमान से एक आवाज आईए शायद भगत सिंग ने कहा है क्या इस देश के लिए मैंने अपनी जानगर्वाईए और साथ मिलकर हम एकता की कसम खाए और साथ मिलकर हम एकता की कसम खाए और साथ मिलकर हम इस देश को हमारा भारत झाल झाल